छू लेने दो नाजुक होठों को, कुछ और नहीं है जाम रे डोली उठाओ कहाँ पिया मिलन की रुत आई। पी की नगरी ले जाओ कहाँ पिया मिलन की रुत। या उस गली में कभी तेरा जाना हुआ, जहाँ से ज़माने को गुजरे ज़माना हुआ।
स्वागत है सर आपका।
अ, मैं सबको प्रणाम करता हूँ, जितने भी मेरे भाई बहन, जितने भी लोग चैनल देख रहे हैं इस टाइम जो है। और अ, मेरा नाम Sandeep_Nigam है और अ, मैं एक म्यूज़िक फील्ड से हूँ जो है, इंटरेस्टेड हूँ और मेरा लाइफ फ्यूचर भी म्यूज़िक ही है।
तो गीत संगीत का पूरा इनके खून में है क्योंकि इनकी माता जी जो हैं अ, एक बिरहा गायिका हैं, बहुत ही चर्चित नाम है उनका और अ, उनके पिताजी भी हैं। गीत संगीत से जुड़ाव है पूरा इनके घर में। अ, लेकिन इस समय ये अ, स्ट्रगल के दौर में है। अ, कहाँ रहते हैं आप? कहाँ गीत संगीत जो ये कहाँ से शुरुआत की है, कैसे?
सर गाने की बात है तो अगर तो बचपन से ही पापा को, मेरे पापा बहुत अच्छे मतलब ढोलक वादक हैं, बचपन से म्यूज़िक में उनका रहा है, इंटरेस्ट रहे हैं। उन्हीं को देखते हुए सिर्फ फैमिली में मेरे हम लोग तीन भाई एक बहन है, तो सबसे बड़ा मैं हूँ, तो मेरा ही ज़्यादा मतलब इसमें इंटरेस्ट रहा है, पसंद रहा है मुझे म्यूज़िक पापा की वजह से। फिर मम्मी मतलब भजन वगैरह गाती थी, आज वो एक अच्छी गायक हैं, बिरहा गायक हैं, उनको हर कोई जानता है। तो कहीं ना कहीं मतलब मेरे मम्मी पापा का ही मुझ पर आशीर्वाद है और then है कि मुझे म्यूज़िक इतना ज़्यादा पसंद है।
हम्म, हम्म, हम्म,
और मेरा बचपन से ही हिंदी में रहा रुचि जो है, भोजपुरी भी अच्छी लगती है मुझे, लेकिन अगर भोजपुरी के वर्ड अच्छे होते तो मैं गाने सुनता हूँ, मैं गाता नहीं हूँ अलग बात, लेकिन मैं गाने सुनता हूँ भोजपुरी।
हम्म, हम्म, हम्म,
बड़े स्टार भरत शर्मा जी हो गए, मनोज तिवारी जी हो गए, और बहुत सारे ऐसे कलाकार हैं जो बॉलीवुड के जो जिन्होंने भोजपुरी गाने भी गाए हैं।
हम्म,
तो अगर गाने अच्छे हों, चाहे वो हिंदी हो, चाहे भोजपुरी, चाहे किसी भी लैंग्वेज का हो, गाने अगर अच्छे हैं जिनको आप चार समाज में अच्छे से सुन सकें, एंजॉय कर सकें, तो वो गाने मुझे पसंद हैं। और ऐसा गाना बिल्कुल मुझे नहीं पसंद है जो आप सिर्फ अकेले सुनने के लिए अलाउ हो, वो गाने मुझे नहीं पसंद है।
हम्म, हम्म,
तो हिंदी मैं गाता हूँ क्योंकि पढ़ाई लिखाई भी पापा वापा ने मुझे पढ़ाया जो है, ट्वेल्थ तक मैंने पढ़ाई की जो है, और फ़िलहाल अभी प्रेजेंट में मुंबई में हूँ।
हम्म, हम्म, हम्म,
स्ट्रगल का दौर है, चल रहा है। एक म्यूज़िक डायरेक्टर है, उनका असिस्टेंट बन के काम कर रहा हूँ जो है।
चल रहा हम्म, मुंबई कैसे जाना हुआ आपका?
मुंबई पापा पर ने मुझे बिल्कुल एकदम अ, हमेशा जो है आज़ादी जी आज़ादी मुझे दी कि लाइफ में तुम्हें जो करना है वो करो, और उन्होंने मेरा सपोर्ट किया, कहा कि मुंबई जाओ तुम और देखो वहाँ पे, क्योंकि ऐसा बचपन से, आज तो सोशल मीडिया इतनी आगे, बहुत ज़्यादा आगे है, अब तो कहीं भी आप नहीं जाइए तब भी कोई दिक्कत नहीं।
हम्म।
देखिए भैया लोग जैसे हमारे पास आए हैं तो आप लोग देख रहे हैं मुझे, ये सब पहले नहीं था।
हम्म।
मैंने 2012 से जर्नी अपनी स्टार्ट की, 2012-13 से मुंबई में। तो उस टाइम ये था कि माइंड में था कि यार मुंबई जाना है तभी आप सिंगर बन सकते हैं या फिर अपने गाने को रजिस्टर करवा सकते हैं, बहुत सारी चीज़ें थी। तो उस टाइम सोशल मीडिया वही स्टार्टिंग हो रही थी। आज जितने चरम सीमा पे सोशल मीडिया है कि आप घर में भी अगर अच्छे कलाकार हैं, घर में भी हैं, कहीं दूर हैं, तो भैया जैसे लोग आपको ढूंढ के निकाल लेंगे वो जो है।
हम्म, हम्म।
तो और आप बिल्कुल फेमस होंगे अगर आपके अंदर टैलेंट है।
अच्छा, ये बताइए कि आप वहाँ पे किन कहाँ पे पहले शुरुआत कहाँ से शुरू हुई आपकी? वहाँ पे कहाँ गाना वाना सीखे, कहाँ गाने के लिए गए, पहली बार किससे मुलाकात हुई?
जब मैं मुंबई पहुँचा तो मैं काम ढूँढने के चक्कर में कि हाँ कि कोई क्लब मिल जाए, कोई बार मिल जाए या फिर कोई इवेंट जैसा किसी से परिचय हो जाए, ताकि अपना गाता भी रहूँ, अपना मतलब रोजी रोटी भी कमाता रहूँ, अपना देख सकूँ जो है। तो मैं ऐसे ही <clears throat> बस स्टैंड पे ऐसे गाता था। मेरे हाथ में एक डायरी रहती थी जिसमें गाने लिखे हुए रहते थे, किसी को भी दिखाना है। बहुत सारे प्रोडक्शन हाउस थे, बालाजी, टी सीरीज़ और यशराज। मैं सारी स्टूडियो में गया हूँ और मैं अपना हमेशा जहाँ भी शूटिंग होती थी मैं वहाँ जाता था कि सर मैं गाना लिखता हूँ, सर मैं गाना गाता हूँ। तो मैं एक डायरी मेरे पास रहती थी और पैसे भी नहीं थे मेरे पास उस टाइम, तो मैं लोकल जो ट्रेन है वहाँ की मुंबई में जो चलती बहुत फास्ट है, मैं उसमें विदाउट टिकट के भी मतलब सफ़र करता था। और कई बार मैं पकड़ा भी गया, लेकिन मेरे भोलेपन की वजह से और मेरे अंदर सच्चाई थी कि मैं स्ट्रगल कर रहा हूँ और मैं गलत नहीं हूँ, तो लोग सपोर्ट भी करते थे। तो लोगों का सपोर्ट रहा। फिर मैं बस स्टैंड पे ऐसे गा रहा था और एक कोई सर थे जिन्होंने मुझे अपना कार्ड दिया, बोला, बोले कि आप गाना गाते हैं, क्या काम चाहिए आपको? हमने कहा सर अगर गाने से ही रिलेटेड से कोई काम मिल जाए तो सर बहुत अच्छा है। बोले कि ठीक है हमारे ऑफिस आना। जब हम शाम को जब उनके ऑफिस गए तो देखा तो सर एकदम आंखें चकाचौंध हो गई, सारी जगह लाइटें लगी, अंदर ऑर्केस्ट्रा चल रहा है, बड़ा सा क्लब था उनका। हमने वहाँ पे अपनी प्रस्तुति दी और उन्हें बहुत अच्छा लगा और फिर मैं वहाँ पे काम करने लगा और फिर इसी तरह से जान पहचान का सिलसिला लोगों से चलने लगा।
हम्म, चलने लगा और काफ़ी अच्छे बड़े बड़े लोगों से आपकी जान पहचान हुई, लेकिन फिर भी अभी भी स्ट्रगल चल रहा है।
अ,
किससे किससे जान पहचान हुई इसके बाद?
अ, उसके बाद कई ऐसे अ, कई ऐसे लोग हैं, अ, कुछ ऐसे कलाकार भी होते हैं जिनको लोग नहीं जानते हैं लेकिन वो काम करते हैं, जैसे साउंड इंजीनियर हो गए, जो साउंड डेवलपर होते हैं, म्यूज़िक कंपोज जो करते हैं, उनके साथ में असिस्टेंट काम करने वाले होते हैं। नाम एक बड़े नाम एक बड़े आर्टिस्ट का आता है, डायरेक्टर, म्यूजिक डायरेक्टर, लेकिन उसके साथ में काम करने वाले बहुत सारे लोग हैं, या फिर फिल्म हो, चाहे वीडियो कैमरा हो, कुछ भी हो, चाहे पोस्ट प्रोडक्शन हो, तो उनमें जो काम करने वाले लोग रहते थे, मेरी उनसे जान पहचान थी। किसी बड़े नामी गामी से तो मेरी जान पहचान नहीं हुई। हाँ, फ़िलहाल में अभी जल्दी बहुत ही बॉलीवुड की बहुत ही महान कलाकार, शास्त्रीय संगीत सुपरस्टार गायक मधुश्री भट्टाचार्य, जिन्होंने अभी जल्द में उनका गाना बाहुबली टू में उन्होंने कान्हा सो जा ज़रा का गाना गाया था, जो बहुत ही फेमस हुआ। और युवा मूवी में कहीं नीम नीम, बहुत सारे ऐसे उनके गाने हैं और आप लोग उनके नाम से हर कोई परिचित है।
तो गाना उनका सुनाएंगे, कोई याद है?
उनका गाना है हम हैं इस पल यहाँ। हम हैं इस पल यहाँ, जाने कल हो कहाँ, हम मिले या ना मिले, हम रहे ना रहे, रहेंगी सदा यहाँ प्यार की ये दास्तां, सुनेगा सदा जिसे ये ज़मीं आसमां, हम हैं इस पल यहाँ। ये उनका गाना है, बहुत अच्छा है। और बहुत सारे ऐसे गाने हैं जो मुझे बहुत ही पसंद हैं। तो उनसे मेरी मतलब जान पहचान है। मैं उन्होंने बुलाया था अपने घर पे, मैं उनसे मुलाकात भी किया। मेरे लाइफ का पहले ऐसी सुपरस्टार गायिका हैं जिनसे मैं मिला हूँ और मुझे यकीन नहीं हुआ जब मैं उनसे मिला तो इतने महान कलाकार मेरे सामने बैठे हैं। और उन्होंने मुझसे गाना भी कहा गाने के लिए कि हाँ बेटा जी आप गाइए, और काफ़ी हौसला दिया। मैं बिल्कुल नर्वस नहीं हुआ और उनके सामने ही गाया और उन्होंने उन्होंने काफ़ी आशीर्वाद मुझे दिया जो है। और अभी भी कांटेक्ट में है जो है।
अच्छा, किस सिंगर किस किस सिंगर का गाना सुनाएंगे आप? किस सिंगर के गाने आपको पसंद है?
आ, मैं जिन्हें मैं बहुत ज़्यादा मानता हूँ, एक प्रकार से मेरे गार्जियन है, गुरुजी, कुछ भी कह लीजिए, कोई भी वर्ड कह लीजिए, जैसे आप लोग समझते हैं, जिस भी वर्ड में आप अपने हिसाब से चूज़ कर लीजिएगा, मेरे लिए सब कुछ है। सोनू निगम हो गए और के के। और बहुत दुख की बात है कि इतने महान सिंगर के के नहीं हैं फ़िलहाल। जल्दी ही मतलब ईश्वर ने उन्हें बुला लिया अपने पास, और लेकिन हम लोगों का दिल तोड़ दिए। भगवान ने उन्हें बुला के हम जैसे आर्टिस्ट जो हैं, जो पसंद करते हैं, उनके फ़ैन हैं, उन लोगों का दिल बहुत दुखा है। लेकिन के के सर ने इतने सारे गाने गाए हैं कि शायद उनको सु, सुनते हुए कभी भी मतलब कोई कमी महसूस नहीं होगी। तो मैं सबसे पहले के के सर का एक गाना गाना चाहूँगा, जो हमेशा के के सर कहीं भी इंटरव्यू में हमेशा गाते थे जो है, तो मैं उनका एक गाना गाना चाहूँगा। <clears throat> यारों दोस्ती बड़ी ही हसीन है, ये ना हो तो क्या फिर बोलो ये ज़िंदगी है, कोई तो हो राजदार बेगरज तेरा हो यार। यारों दोस्ती बड़ी ही हसीन है, हम रहे या ना रहे कल कल याद आएंगे पल पल, सोचे क्या छोटी सी है ये जिंदगी, इस पल में मिल जाए तो होगी खुशनसीबी। हम रहे या ना रहे कल कल याद आएंगे पल। ये गाने के के सर के हैं और उनका बहुत ही हिट गाना हुआ था, जन्नत मूवी का गाना, जरा सी दिल में दे जगह तू, जरा सा अपना ले बना, जरा सी ख्वाबों में सजा तू, जरा सा यादों में बसा, मैं चाहूँ तुझको मेरी जान बेपनाह, फिदा हूँ तुझ पे मेरी जान बेपनाह, सजदे में यूं ही झुकता हूँ, तुम पे ही आके रुकता हूँ, क्या ये सबको होता है, हमको क्या लेना है सबसे, अब तो सारी बातें तुमसे, बन गए हो तुम मेरी दुआ, खुदा जाने के मैं फिदा हूँ, खुदा जाने के मिट गया, खुदा जाने के क्यों हुआ है कि बन गए हो तुम मेरी खुदा। दरे। बहुत से गाने हैं के के सर के, अगर सुनाने लगे तो बहुत ज़्यादा टाइम हो जाएगा।
अच्छा, सोनू निगम के गाने कोई?
<clears throat> सोनू निगम जी के, Sonu nigam जो मेरे बहुत ही ज़्यादा, जिनसे मैंने गाना मतलब सीखा है और सुना है, सोनू जी का जब मैं छोटा था तो वो पहला गाना ये था जो जब मैंने सुना था गाना उनका, हर घड़ी बदल रही है रूप जिंदगी, धूप है कभी कभी है छाँव जिंदगी, हर पल यहाँ जी भर जियो, जो है समा कल हो न हो, चाहे जो तुम्हें पूरे दिल से मिलता है वो मुश्किल से, ऐसा जो कोई कहीं है, बस वही सबसे हंसी है, उस हाथ को तुम थाम लो वो मेहरबान कल हो न हो।
हर घड़ी बदल रही है रूप ज़िंदगी, धूप है कभी कभी है छाँव ज़िंदगी, हर पल यहाँ जी भर जियो जो है समा, कल हो ना हो।
अच्छा, पुराने गायकों के ग- गीतें जो मोहम्मद रफ़ी और कई सारे लोग हैं जो पुराने गायक हैं, उनकी गीतें।
<clears throat> अ, रफ़ी साहब तो वो तो ऑलमोस्ट मेरे लिए समझिए, क्योंकि मेरे गुरु के वो गुरु हैं, तो वो वो तो बहुत ही रिस्पेक्टेबल और बहुत महान कलाकार हैं। मैं ही नहीं, उनको तो इंडिया क्या, इंडिया के बाहर के लोग भी उन्हें बहुत पसंद करते हैं। रफ़ी साहब का एक गाना, सारे गाने उनके अच्छे हैं, लेकिन मैं एक गाना उनका सुनाना चाहूँगा। क्या हुआ तेरा वादा, वो कसम, वो इरादा, भूलेगा दिल जिस दिन तुम्हें, वो दिन जिंदगी का आखिरी दिन होगा। क्या हुआ तेरा वादा, वो कसम, वो इरादा, हो आज मौसम बड़ा बेईमान है, बड़ा बेईमान है आज मौसम, छू लेने दो नाजुक होठों को, कुछ और नहीं है जाम ये। हम्म, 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 हम्म। हो चलो रे डोली उठाओ कहाँ रे पिया, मिलन की रुत आई। हम्म, हम्म, हम्म। हो चलो रे डोली उठाओ कहाँ रे पिया, मिलन की रुत आई। पी की नगरी ले जाओ कहाँ रे पिया, मिलन की रुत आई। जिन नैनों की तू है ज्योति, उन नैनों से बरसे मोती।
दावा नहीं है कोई ज़ोर नहीं है, बेटी सदा ही पराई होती, जल्दी नैहर से ले जाओ कहाँ पिया मिलन की रुत आई। हम्म, हम्म, यम्मा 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 ये खूबसूरत समा, बस आज की रात है ज़िंदगी, फिर कल कहाँ मैं कहाँ। सॉरी मिस्टेक थोड़ा वर्डिंग हो गया। आ, ऐसे ही बहुत सारे रफ़ी जी के।
अच्छा, सोनू, सोनू निगम, सोनू निगम।
हम्म, मैंने जिसको दिल ये दिया है, दिल ये दिया है, मैंने जिसको प्यार किया है, मैंने जिसको दिल ये दिया है, वो हो तुम, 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 वो हो तुम। हम्म, अब मुझे रात दिन तुम्हारा ही ख्याल है, क्या कहूँ प्यार में दीवानों जैसा हाल है, दीवानों जैसा हाल है, तुम्हारा ही ख्याल है। अभी मुझ में कहीं बाकी थोड़ी सी है ज़िंदगी, दबी धड़कन नई जिन। बस।
अच्छा, इस समय, इस समय की हम अगर बात करें तो इस समय के, अ, जो और भी कलाकार हैं जो बहुत ही इस समय चर्चित, चर्चा में हैं, काफ़ी सारे जो नए सिंगर हैं, जैसे अरिजीत सिंह की हम बात करें और भी लोग हैं।
अरिजीत सिंह, जुबिन नौटियाल, जुबिन नौटियाल जी, अरिजीत सिंह, अरिजीत सिंह के अच्छे सिंगर हैं, बहुत अच्छा गाते हैं, मैं बहुत सुनता भी हूँ।
हम्म, हम्म, हम्म।
अ, उनका गाना हम्म, दिल संभल, दिल संभल जा जरा, फिर मोहब्बत करने चला है तू, जिस राह पे है घर तेरा, अक्सर वहाँ से था मैं गुजरा, शायद यही दिल में रहा, तू मुझको मिल जाए क्या पता, क्या है ये सिलसिला, जानू ना मैं जानू ना, हाँ दिल संभल जा जरा, फिर मोहब्बत करने चला है तू। क्या उस गली में कभी तेरा जाना हुआ? ए, जहाँ से जमाने को गुजरे जमाना हुआ। क्या उस गली में कभी तेरा जाना हुआ? जहाँ से जमाने को गुजरे जमाना हुआ। खामोशियाँ अल्फाज हैं, कोई धुन तुम लाओ कभी। बेकरार है बात करने को, कहने दो इनको जरा। खामोशियाँ तेरी मेरी खामोशियाँ। भीगी भीगी रातें, भीगी भीगी बातें, भीगी भीगी सी है मुलाकातें, आँखों में कैसी नमी है। आहा हा हा आहा। सपनों का साया पल में हंसाया, पल में रुलाया, फिर भी ये कैसी कमी है। आहा हा हा आहा। ना जाने कोई कैसी है ये जिंदगानी, जिंदगानी हमारी अधूरी कहानी। ना जाने कोई, ना जाने कोई कैसी है ये जिंदगानी, जुदा हो के भी तू मुझ में कहीं बाकी है। पलकों में बन के आंसू तू चली आती है, जुदा हो के भी।
चलिए, बहुत ही सिंगरों का गाना है इन्होंने गाया है और अब हम नहीं गवाना चाहेंगे क्योंकि बहुत गाया है और गाने में कितना तकलीफ और कितना जोर लगता है वो ये खुद ही जानते होंगे क्योंकि एक युवा हैं। तो हमारे साथ थे आजमगढ़ से Sandeep_Nigam जी, जो एक स्ट्रगल कर रहे हैं, लेकिन ऐसे ऐसे कलाकारों को अगर मंच नहीं मिलेगा तो इनकी प्रतिभाएं जो दब जाएंगी, कहीं दब कर रह जाएंगी। तो इन्हीं प्रतिभाओं की खोज में एक हीरा निकल कर सामने आया है जो हिंदी गाना, क्योंकि इस समय जो युवा लोग हैं वो भोजपुरी गानों पर ज़्यादा फोकस करते हैं, लेकिन उसी गांव क्षेत्र से एक लड़का आता है Sandeep_Nigam, जो स्ट्रगल के दौर में है और हिंदी गानों में बिलीव करते हैं और हिंदी गाने गाते हैं। बहुत ही खूबसूरत सा इनका गला है। मुंबई में रहते हैं, मुंबई में स्ट्रगल करते हैं और लोगों से जैसे बड़े बड़े जो गीतकार संगीतकार हैं उनसे मिलने की कोशिश करते हैं ताकि इनको मंच मिल सके। तो ऐसे ही कलाकारों का इंटरव्यू हमारे चैनल पर आप लोग देखते रहेंगे। तो बस इस वीडियो में इतना ही। और इनका एक चैनल है, हम उनके बारे में जानेंगे। क्या सर चैनल का नाम है?
अ, मेरे चैनल का नाम है Sandeep_Nigam और उस पर कई सारे कवर सॉन्ग हैं और मेरा खुद का एक गाना गाया हुआ है वो उसमें पड़ा हुआ है।
हम्म, हम्म,
और मैं आगे आप लोगों का सपोर्ट और प्यार मिलेगा तो मैं ज़रूर से आगे भी काम करूँगा, क्योंकि मैं मैं बहुत ज़्यादा अकेले हो गया था। मुझे लगता था कि शायद मेरा कोई <laughs> सपोर्ट नहीं करेगा, लेकिन भैया लोग आए और अचानक से आए, मैं इसके लिए तैयार भी नहीं था।
हम्म,
तो अभी मेरे घर पे ही है, मेरे ये मेरी ही बाग है जहाँ हम लोग बैठे, लोकेशन जो है, तो अभी ये मेरे घर पे ही है।
हम्म,
तो मुझे अचानक से, मैं पहली बार लाइफ में पहली बार मैं इंटरव्यू के लिए ऐसे कैमरे के सामने मैं, मैं हूँ, बात कर रहा हूँ। तो जो भी मुझसे कोई गलती हुई हो तो उसके लिए मैं माफ़ी चाहूँगा और मैं हमेशा अपना बेस्ट देने की कोशिश करूँगा।
हम्म,
और अगर आप लोगों का प्यार दुलार अगर मिलेगा तो मैं हमेशा मेहनत करूँगा और आप लोगों का नाम तो कभी डूबने नहीं दूँगा। मैं इसके लिए प्रॉमिस करता हूँ और, और आप लोग आप लोगों से मैं वादा करता हूँ।
हम्म, हम्म,
मेरे चैनल को सब्सक्राइब करें, लाइक करें और उसे शेयर करें। आप लोगों से हाथ जोड़ के विनम्र निवेदन है, Sandeep_Nigam भूलिएगा मत जो है।
तो ऐसे ऐसे कलाकारों को सपोर्ट करने की ज़रूरत है, नहीं तो इनकी प्रतिभाएं जो है दब जाएंगी। तो हम चाहेंगे कि इनको सपोर्ट करें, उनके चैनल को सपोर्ट करें। और इन, इनके गाने आपने सुने और इनके विचारों को आपने आपने सुना तो कैसा लगा हमें कमेंट के माध्यम से ज़रूर बताएं। और ज़्यादा अगर गीतें इनकी सुननी है तो इनके चैनल पर जाकर आप लोग विजिट करें और देखें इनको, इनके बारे में जानें। तो बस इन कलाकारों का सफ़र इंटरव्यू का ऐसे ही चलता रहेगा। तो बस इस वीडियो में इतना ही। अगले वीडियो के साथ हम जल्द उपस्थित होंगे, तब तक के लिए धन्यवाद।